जो जुनाल्स होते हैं कुछ बच्चों को रिहाबिलेटेशन की जरुरत होती है तो इसी तरिके से जो स्टूडेंट्स अभी अपनी डिगरी साइकॉलजी में परस्यू कर रहे हैं जिसके बाद लाइसेंस मिलता है कि आप क्लिनिकल प्रैक्टिस कर सकते हैं तो उनके लिए मतलब अगर मैं पूछना चाहूं आपसा कि कैसे वो बच्चों के साथ मिलके उनके लिए काम कर सकते हैं 365 के साथ चैयलस मिलके के साथ मिलके यह जया से अप्रच्टों को इस फिल्ड में आना हो और इक partner करने पड़े इंट्रशिप में तृधी सब्गने को आंपके ऩर बंदीनंग्ही से निफ o तो उनको या तो होम से या डवलू सीटी से परमिशन लेनी को अपने लेवल पर नहीं आ सकते हैं जाएलवेर फेर कमिटी के साथ काम करना चाहते हैं तो हमारे जो डवलू सी डिपार्टमेंट है वहां से उनको परमिशन लेनी होगी तो जो अगर वो इंट्रेंशिप करना चाहते हैं तो जो भूम है अगर गोर्रूनेंट होम है तो डिल्ली गय् возм News के तरफ कोई ग्रूर्टमेंंट होता है एर न सब्रव्राइम करना चाहिए इसह दर्लेपिस्ट यह हैभलेटर्टेसन के लिए कुछ कुछ जोएन करना चाहता हो तो कोई वेकेंसी या रिक्रूटमेंट निकलता है क्या जो गवर्मेंट होते हैं उसके लिए डबलू सी जो हमारे वोमेंट चाइड डिपार्टमेंट है उसकी वेकेंसी निकलती है जिसका एक्जामनेशन दिल्ली सवर्टनेट सर्विस के परक्र्चन जो है उसके द्वारा सेलेक्शन किया जाता है और जो हम है जिनको एंगयो लुए व कर रहे हैं उसके लिए पडिकर जो वो भी उनका तरेका है वह करते हैं उसके द्वारा जो है वो अपने कौन से लिए और इंटेंसिब के लिए क्या डिरेक्ट आ सकते हैं या उसके लिए भी परमिशन लेने के बाद ही आ सकते हैं परमिशन लेनी पढ़ाएगी हमारे डंबू से लिए पारएगी ओके